कि अब अब आदर वीडियो मैं मैं आवर आपका स्वागत करता हूं अपने इस चैनल इंफो टेलर में इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं इस रेड लाइट के बारे में कि यह क्यों जलती है और इंज के लेफ साइड वाली और इसको हम कैसे हटा सकते हैं यह इसी का इमोट है आप अब आप अब सब्सक्राइब इस वज़े से जल जाती है यह देखिए इसमें निशान बना हुआ है जब भी यह फिल्टर जो लगा है यह अंदर की कॉल्स को बचाने के लिए जो फिल्टर लगा इसमें जब भी यह गंदा फिल्टर गंदा होता है तो यह red light as a indicator काम करती है कि आपका फिल्टर गंदा हो गया है और आप अपना फिल्टर साफ कर लें जेनरली इसकी टाइमिंग once per a week होती है तो इसके लिए simple आपको क्या करना है कि इस इस फिल्टर को निकाल के दो लेना है साफ कर लेना है और इसी बंद रहने के साथ साथ आपको यह filter center filter बटन जो दिखा रहे है इसको आपको दबा लेना है और यह reset हो जाएगा जैसे आप देख सकते हैं यह फिल्टर बटन प्रेस करने के बाद इसको भी filters को भी धो लिया है तो यही काम है red बटन का कि यह वो as indicator काम करती है आपको बताने के लिए कि हाँ आपका filter गंदा हो गया है और आप filter को साफ कर लें तो गाइस इस वीडियो में वसित्ता ही अगर आपको वीडियो समझ में आई हो और अच्छी लगी हो इस वीडियो को लाइक किए अपने दोस्तों साथ तो जिसके पास यह उसको शेयर कीजि और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा इससे मुझे भी सपोर्ट मिल सके तो आज के लिए ता ही मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में चलता हूं बाबाई